तो दोस्तो साल 2023 तो शारुखान की नाम ही रहा लेकिन अब देखना है कि दोहजार चोबीस में किंखान की किसमत के सिधारे क्या कहते हैं ये तो सभी को पता है कि बीते साल एक्टर ने एक नहीं बलकि तीन फिल्मे हिट दी अब हाल ही में मिडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर आ रही है कि शारुखान करण जोहर संग अपनी अपकमिंग फिल्म की तैयारी कर रहे हैं हाला कि अभी इस बात की पुछ्टी नहीं हुई है लेकिन जूम रिपोर्ट के अनुसार कहा जा रहा है कि एक बार फिर से करण संग किंखान की जोड़ी कमाल दिखने वाली है बेशक शारुखान के लिए 2023 लगी सावित हुआ लंबे साल बाद एक्टर ने हिट फिल्म से बड़े परदे पर वापस ही की थी लेकिन आप 2024 में किंखान क्या कमाल दिखा पाते हैं ये जानने के लिए फैंस बेस अबरी से दिखाई दे रहे हैं ऐसे में जूम की रिपोर् अब इतने लंबे समय बाद दर्शकों को उनका साथ आना कितना पसंद आता है ये तो फिल्म की कहानी पर निर्भर करता है हालाकि ऐसा नहीं है कि करण जोहर और शारुखान ने इससे पहले काम नहीं किया हो दोनों ने एक नहीं बलकि कई फिल्मों में साथ काम किया है ने भारत समेथ दुनिया भर में 400 क्रोर से ज़्यादा की कमाई किये है जानकारी फिल्म के निर्माताओं ने मंगलवार को दी निर्माता रेड़ जिलीज इंटर्टेंडमेंट ने अपने आधिकारे की इंस्टाग्राम पेज़ पर मंगलवार को बॉक्स आविस से अबिजा जोसी और कनीका डिलो ने मिलकर लिखी है खेर आप शारुखान और करन जोहर की फिल्म के बारे में क्या कहना चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताना बाकि अगर आप भी शारुखान के डाय हाट फान है तो एस जी ही शारुखान की मोवी से रिलेटेड हर एक